राजेश पायलट तो बहुत ही तेज तरार नेता थे और वो सब चीज़ को समझते थे और किसानों के मसीहा थे वो। क्या है कि नीचे के आदमियों को प्रेफर करते थे, ठेठ नीचे के जो गरीब थे, किसान थे, उन पे ध्यान रहता था उनको। पहले ये था जो आता था आदमी उसको पकड़ते थे, बोल क्या समस्या है। पहले जिनकी समस्या थी उनसे बात करते थे, नेताओं से नहीं करते थे वो।
राजस्थान की राजनीति का जिक्र होता है जब भी तो एक नेता का नाम जरूर आता है, राजेश पायलट। कद्दावर नेता रहे हैं congress के। और मेरे मैं इस वक्त Rajesh Pilot Bhawan में हूँ, Rajesh Pilot Bhawan में हूँ jaipur में। मेरे साथ अंकल जी हैं, एम एल बोकन नाम है इनका। बहुत करीब से देखा है इन्होंने राजेश पायलट को, जानते हैं, उनके साथ रहते थे और उनकी राजनीति को देखा है। अंकल जी ये बताइए, किस तरह के नेता थे राजेश पायलट?
वो क्या है कि नीचे के आदमियों को प्रेफर करते थे, ठेठ नीचे के जो गरीब थे, किसान थे, उन पे ध्यान रहता था उनको। कभी एक बार टूर में जा रहे थे तो बीच में रोक करके वो औरतें लावणी कर रही थी गांव की, उनसे बात की भाई क्या समस्या है, तो उन्होंने कहा महाराज यहाँ पानी की समस्या ये है, तो ठीक है मैं यहाँ बोरिंग करा के दूंगा, और फिर बोरिंग करा के दिया उसने। एक बार किसी आदमी को हमारे साथ गया था काम के लिए delhi, हम भी गए थे, तो उसने कहा कि ये काम बनेगा, काम होना चाहिए। तो पहले जिनकी समस्या थी उनसे बात करते थे, नेताओं से नहीं करते थे वो। पहले ये था जो आता था आदमी उसको पकड़ते थे, बोल क्या समस्या है। एक बार की बात है, एक मीणा जी की भैंस को चोरी हो गई यहाँ दौसा में, चोरी हो गई और वो वहाँ पहुँच गया, महाराज मेरे पास तो एक ही भैंस थी, खंदी पे ली थी वो भी, और वो तो कहा ठीक बैठ। वहाँ से तुरंत उन्होंने एसपी को फ़ोन किया, यहाँ के सीएम को किया, तुरंत इसकी भैंस घर आनी चाहिए। वो भैंस घर आ गई, फिर उसको ये कहा तू यहीं बैठ मेरे साथ चलना jaipur में भी jaipur ही चल रहा हूँ। फिर हेलीकॉप्टर में बैठा के ला के घर छोड़ा उसको। तो ये क्वालिटी उस आदमी में थी। भैंस मिल गई, आए उससे पहले घर भैंस पहुँचा दी पुलिस वालों ने ढूंढ ढांड के, वरना तो रिपोर्ट ही नहीं कर रहे थे, लेकिन वो मिली। एक बार ऐसे ही दौसा का एक छोटा दुकानदार delhi चला गया, उसके बच्चे को जो है ना बहुत बड़ी बीमारी थी, उसमें लाखों रुपए की जरूरत थी, तो उसके पास पैसे नहीं थे, तो उसने कहा पायलट साहब के पास गया कि मेरे को ये समस्या है, कि ठीक है, डॉक्टर को फ़ोन किया, चेक काट के दे दिया, मेरे से पैसे ले जाना, इस बच्चे का इलाज करो। हाँ, तो ये ऐसा काम करते थे वो।
सचिन पायलट में है, सचिन पायलट में ये है खूबी
सचिन पायलट में ये क्वालिटी थी। अब ये उसी तरह उसी लेवल पे चल रहे हैं, ये भी सचिन पायलट भी उसी राह पे चल रहे हैं, गांव-गांव में डाणी डाणी में जाते हैं, उनकी समस्याएं सुनते हैं।
सचिन पायलट। आपने तो बचपन से देखा वो सचिन पायलट
बिल्कुल बच्चन से देखा है। और ये तो डाणी डाणी में जाते हैं उसी तरह से काम करते। कई बार देखा नहीं, अट्ठारह के अंदर गांव में रुकते, रात को रुकते थे, वहीं रोटी राबड़ी खाते थे, जो खाना मिलता था।
किस मिजाज के नेता थे राजेश पायलट जी?
राजेश पायलट, राजेश पायलट तो बहुत ही तेज तरार नेता थे और वो सब चीज़ को समझते थे और किसानों के मसीहा थे वो।
क्या पसंद था खाने पीने में,
किसानों के बात पे बहुत ज़्यादा वो ये कहते थे किसान मजदूर का बेटा पढ़ लिख करके उन कुर्सियों पे नहीं बैठेगा जहाँ नीति निर्धारित होती है, तब तक देश आगे नहीं बढ़ सकता। और उसी नीति, उसी नीति पे चलते थे और इसी पे ये चल रहे हैं। अब आज तो इनमें फूट हो गई एक दूसरे से। ये इनमें सबसे बड़ा मेरे को तो ये लग रहा है इस पार्टी में कि ये सीनियर्स जो लोग हैं ना, ये काम बिगाड़ रहे हैं, तो इनका एक मंडल बनना चाहिए, वो राय देते रहे और युवाओं को आगे आने दे, तो ये आगे बढ़ सकती है पार्टी। राहुल गांधी जी को आगे आने दे, सचिन पायलट को आगे आने दे, इस तरह के और भी युवा जिनको आगे आने दे, और ये ओल्ड जो आदमी हैं ये एक सलाह सलाहकार मंडल बना दिया जाए इनका, उसमें सलाह दे इनको, कहीं चूक जाए तो बताते रहे। बाकी दम है इनमें, दम वाला आदमी आगे बढ़ेगा। अब बुजुर्ग आदमियों का इतना वो नहीं है काम करने का।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।